वेल्कम डू स्टॉक मार्केट मीडिया निफ्टी ने आज काफी अच्छा बाउंस बैक किया है सेवेंटीन दाउजन के लेवल पर निफ्टी में सस्टेंड किया है तो हम यहां पर एक्सक्ती कर सकते हैं कि यहां से ऐक पॉजिटिफ डारेक्शन में निफ्टी आगे बढ़ सकता है इसके लिए कल के सेशन के लिए अगर निफ्टी पॉजिटिव रहता है तो तीन स्टॉक्स है जो की एक अच्छे लेवल पर खड़े हैं और आप इससे एक Swing Trade Opportunity जिसे ट्रीट कर सकते हैं तो स्में से First Stock है एक Pharma Stock है, Glad Pharma है, Glad Pharma, जिसे कि अब देख रहे हैं कोरोना Cases आयाने लग गए है तो Pharma सेक्टर पॉजेटिव हैं. तो Gul doubland Pharma काफी attractive greater level पर यहां पे सस्टेन कर रहा है आज स्टॉक तीन परसेंट उपरता और 3600 के लेवल्स पे यह क्लोजिंग दिए इस में 3607.50 एक्जैक्ली अगर टेक्निकली देखेंगे तो यहां पर एक रेजिस्टन्स है 3400 के लेवल्स पे और स्टॉक इसको स्ट्रॉंगली एजर सपोर्ट ट्रीड कर रहा है और इसके पहले एक लंबी सी रैली आई यह स्टॉक में और यह एजर फ्लैग एंड पोल पैटन बना रहा है यहां पर ऑके जैसे ही इसने यहां पर ब्रेक आउट दिया आप इमिजेटली चेक कर देख सकते हैं कि आपको 43 और 4300 और 4500 के लेवल्स आपको ग्लैंड फार्मा दिखा सकता है अगर फार्मा सेक्टर पॉजिटिव रहा और निफ्टी भी सपोर्ट करता है तो ग्लैंड फार्मा विदिन वन और तू मंथ 4500 के लेवल्स आपको पॉलिमेटिक और भी एक फार्मसेटिकल कंपनी है कंपनी फार्मसेटिकल एपरेटर्स और उससे रिलेटिट चीज़ है जैसे गलव सेनिटाइजर सेरेंजर यह सब बनाती है अगर आप देखेंगे तो इसमें भी एक फ्लैग और पोल पैटर्न बना है अल्डेडी स्टॉक ने ब्रेक आउट दिया है बट आज स्टॉक रिटेस्ट कर रहा है अपने ट्रेंड लाइन को तो अगर आपको एक स्विंग ट्रेड अपोचुनेटी चाहिए लैंड फारमा और पॉली मेडिक्योर दोनों ही एक ऐसे स्टॉक है जिसमें फ्लैग और फ्लैग और पोल पैटर्न डेवलप हुआ है और पॉली मेडिक्योर में इमीचियट अगर यहां से अप्ट्रेंड आ तो यहां से भी 20 अप्ट्रेंट में इसमेत मैं थर्ट स्टॉक है पॉली प्लेक्स अगर आप चार्ट स्टॉक्चर देखेंगे तो यह स्टॉक कंटीनूसली अप्ट्रेंड में रहाता है रेष्ट करता है और उसके बाद एक new journey start करता है stock अभी एक channel pattern के बीच में trade कर रहा है और इसका जो immediately resistance है वो 1960 का है और stock अभी 1873 के levels पर trade कर रहा है stock ने आज काफी strong volumes के साथ closing दिया तो हम इसमें trade ले सकते हैं और हमारा immediate target होगा 1960 का stock अगर अपने resistance को तोड़ता है तो इसमें immediately up put 2200 और 2500 levels भी दिख सकते हैं within 1 और 2 months लेकिन अगर nifty positive रहा तो ही अगर nifty यहां से नीचे चले जाता है तो polyplex एक अच्छा swing trade नहीं साबित होगा लेकिन अगर nifty नीचे जाता है corona cases की वज़े से और pharma index strong है तो gland pharma और polymedicure ऐसे दो stocks हैं जो यहां पर अच्छे swing trades साबित होगे और almost आपको 10-20% का return दे सकते हैं तो देखें हमने तीन stock इसमें आप swing trade ले सकते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को like कीजिए चैनल को subscribe कीजिए इस वीडियो में इतना ही Thank you । सर्फ चैनल को यूसाना ही तापके लेग हुआेन कीजवाओ वीडियो में 1 टीन